तो दोस्तों आज हम बात करेंगे amber enterprises के स्टॉक के बारे में। amber enterprises के स्टॉक में नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक के लिए क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। हम अगर यहाँ पर स्टॉक की बात करें तो हम देखेंगे जो ये स्टॉक है हमको अप्रैल से ही यहाँ पर लगातार क्लियर अप ट्रेंड में देखने को मिल रहा है। हमको यहाँ पर स्टॉक में लगातार हायर हाई हायर लो वाला पैटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन जो ये स्टॉक है ये अगेन एंड अगेन यहाँ पर थ्री फोर सिक्स फाइव के लेवल पर यहाँ पर रजिस्टेंस फेस कर रहा है। लास्ट टाइम भी स्टॉक ने यहाँ पर रजिस्टेंस दिया, इसके बाद हमको यहाँ पर स्टॉक में गिरावट देखने को मिली थी। और अभी रिसेंटली भी स्टॉक ने यहाँ पर सेम लेवल से यहाँ पर रजिस्टेंस लिया, जिसके बाद हमको अगेन यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। लेकिन आज हमको यहाँ पर स्टॉक में अगेन 2.76% की यहाँ पर तेज़ी भी देखने को मिली है। तो यहाँ से भी हम स्टॉक में बात करें, अगर यहाँ से स्टॉक में ये तेज़ी कंटिन्यू रहती है तो यहाँ से भी और तेज़ी की कंडीशन में हमारे पास यहाँ पर स्टॉक में थ्री वन नाइन नाइन का पहला यहाँ पर रजिस्टेंस देखने को मिलेगा। अगर स्टॉक इसको ब्रेक करेगा then यहाँ से हमको स्टॉक में थ्री फोर सिक्स फाइव और अगर स्टॉक ने इसको भी यहाँ ब्रेक किया then यहाँ से हमको स्टॉक में अगेन एक बड़ी तेज़ी, एक बड़ी बाइंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इसके बाद हमको यहाँ पर स्टॉक में थ्री सिक्स फाइव वन, इसके बाद हमको यहाँ पर स्टॉक में three nine five two and then यहाँ से भी हमको स्टॉक में forty one, forty two, even forty three hundred तक के लेवल्स भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं एज ए नेक्स्ट यहाँ पर रजिस्टेंस। वहीं यहाँ से अब अगर स्टॉक में गिरावट आती है तो यहाँ से गिरावट की कंडीशन में हमारे पास यहाँ पर स्टॉक में थ्री जीरो फोर एट का पहला यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलेगा। अगर स्टॉक इसको ब्रेक करेगा then यहाँ से हमको स्टॉक में two eight eight five and then यहाँ से हमको स्टॉक में अगेन टू सेवन फोर जीरो तक के लेवल्स भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं एज ए नेक्स्ट यहाँ पर सपोर्ट। तो ये स्टॉक में कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, आप इन पर ध्यान दे सकते हैं। बाकी वीडियो में कोई बाय सेल होल्डिंग सलाह नहीं है, वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। धन्यवाद।